आज हम लोग एक बहुत ही असामान्य बीमारी darier's disease के बारे में बात करेंगे। इसी बीमारी को केराटोसिस फॉलिकुलरिस के नाम से भी जाना जाता है। यह एक बहुत ही असामान्य बीमारी होती है। यह लगभग तीस हज़ार से लेकर के एक लाख लोगों में से किसी एक व्यक्ति को ये बीमारी असर करती है। एक रिसर्च में ऐसा पता चला है। एक मायने में बहुत ही असामान्य बीमारी होती है। तो ये जो बीमारी होती है ये अधिकांश केसेज में जो बच्चे होते हैं उनमें देखने को मिलती है, लेकिन बाद में ये लेट एजेस में भी देखने को मिल सकती है। लेकिन अधिकांश केसेज में ये चार साल से लेकर लगभग बीस साल के बीच में ये बीमारी देखने को मिल जाती है। तो ये जो बीमारी होती है एक ऑटोसोमल डोमिनेंट बीमारी होती है, मतलब एक तरह की आनुवंशिक बीमारी होती है और अधिकांश केसेज में उनके माता या पिता में से किसी एक को ये बीमारी देखने को मिल जाती है, लेकिन कभी-कभी ये अकेले भी देखने को मिल जाती है। तो इस बीमारी में ऐसा देखने को मिलता है कि छोटे-छोटे ग्रीजी, थोड़ा ग्रीजी मतलब कि थोड़ा तैलीय दाने और कभी-कभी खुरदुरे दाने, keratotic, greasy and keratotic papules जो होते हैं वो माथे पे जो बाल का हेयर लाइन है वहाँ पर, नाक के साइड में, कान के आसपास वाले एरिया में, इसी तरह से गर्दन पे और छाती पे देखने को मिल जाती है इन एरियाज़ में। और इन दानों में खुजली मरीज़ को होती है और कभी-कभी बहुत तेज़ भी खुजली हो सकती है। और ये जो दाने हैं ये दाने कांख में, जो जांघ का ग्रोइन वाला हिस्सा है वहाँ पर भी, और कभी-कभी लैट्रिन के रास्ते पर भी देखने को मिल जाती है। तो ये जो दाने होते हैं साधारणतः छोटे-छोटे दाने होते हैं, महीन दाने होते हैं, एक एम एम, दो एम एम के दाने होते हैं। लेकिन कभी-कभी ये दाने और ज़्यादा मोटे और, और ज़्यादा खुरदुरे, वॉर्टी, बड़े-बड़े ग्रोथ के तौर पर भी कभी-कभी देखने को मिल जाता है। और इन दानों में पस का इन्फेक्शन हो सकता है, बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हो सकता है, जिसकी वजह से बैड स्मेल भी देखने को मिल जाती है, मतलब ख़राब गंध देखने को मिल जाती है। मरीज़ कई बार इसी प्रॉब्लम के साथ भी आते हैं। तो ये जो दाने होते हैं जब इनमें बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है तो इनमें दर्द भी उभर सकता है, मतलब दर्द भी मरीज़ को होने लगता है और साथ में दर्द के साथ साथ खुजली भी बढ़ सकती है इन दानों में यदि बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हो जाए तो। तो ये जो दाने होते हैं ये किस कंडीशन में बढ़ जाते हैं, तो कुछ फैक्टर्स पाए गए हैं जिसकी वजह से ये दाने जो होते हैं बहुत ज़्यादा एक्सेसरबेट हो सकता है, जैसे कि गर्मी, पसीना, इसी तरह से ज़्यादा यदि किसी गर्म वाले माहौल में चले गए, हीट वाले माहौल में चले गए, तो ऐसे कंडीशन में ये परेशानी बढ़ने के चांसेस होते हैं। ज़्यादा धूप की रोशनी में भी, यूवी रेडिएशन पे, इसी तरह लिथियम नाम की एक दवाई पर भी ये परेशानी ज़्यादा एक्सेसरबेट बढ़ते हुए देखी गई है। तो ये जो दिक्कत है इसमें इसके होने के पीछे का कारण क्या है? इसके होने के पीछे का कारण जो है एक जीन होता है जिसका नाम होता है A T P two A two. तो ये जो जीन होता है एक कैल्शियम चैनल होता है, तो उस कैल्शियम चैनल को रेगुलेट करता है। तो इसकी गड़बड़ी की वजह से ये परेशानी पैदा हो सक-, हो जाती है।
तो ये जो दिक्कत होती है ये स्किन को तो अफेक्ट करती ही करती है, साथ में मरीज़ के नाखून को भी नुकसान पहुंचाती है। इसके अलावा मुंह के अंदर भी दाने देखने को मिल सकते हैं। तो नाखून में इसका एक बहुत ही पिक्यूलियर पैटर्न देखने को मिलता है। लाल और सफ़ेद रंग की लाइंस देखी जा सकती हैं, खुरदुरी लाइंस देखने को मिल सकती हैं। इसके अलावा वी शेप्ड निक देखने को मिलता है। जो नाखून का आगे वाला हिस्सा होता है वो वी शेप में फट जाता है, वी शेप में। तो ये जो साइन होता है ये बड़ा स्पेसिफिक साइन माना जाता है darier disease के लिए। इसके अलावा जो लॉन्गिट्यूडनल रेड वाइट लाइन बन रही है वो भी काफ़ी हद तक एक स्पेसिफिक फाइंडिंग के तौर पर देखा जाता है। मुंह के अंदर छोटे-छोटे दाने हो जाते हैं जिनको कॉबल स्टोनिंग बोला जाता है, और इन दानों में साधारणतः कोई लक्षण नहीं होता है मरीज को। मरीज को कई बार पता भी नहीं होता है कि उसके मुंह के अंदर ऐसी परेशानी है। जो इनसे महत्वपूर्ण और इससे जो ख़राब परेशानी ये होती है कि कभी-कभी इन मरीजों में सीरियस इन्फेक्शन हो सकता है, जैसे बैक्टीरियल इन्फेक्शन, वायरल इन्फेक्शन। तो वायरल इन्फेक्शन में जैसे हर्पीज हो सकता है, इसी तरह से पॉक्स वायरस, इस तरह के वायरस भी, papilloma virus, human papilloma virus, ये सब वायरस भी इन्फेक्ट कर सकते हैं और कभी-कभी सीरियस कॉम्प्लिकेशन भी पैदा कर देते हैं। जो जीन अभी हमने बात की darier's disease में अफेक्ट होने वाली, तो वो जो जीन होती है उसकी वजह से मरीज़ के हार्ट पर भी असर पड़ सकता है, जिसकी वजह से हार्ट डिजीज़ हो सकती है। मरीज़ के पैंक्रियाज पर असर होने की वजह से डायबिटीज़ भी देखा गया है। इसी तरह से मस्तिष्क में भी कुछ प्रॉब्लम्स देखने को मिली है, जैसे कि depression, bipolar disorder, mood disorder, schizophrenia, इसी तरह से मेंटल इम्पेयरमेंट, कोग्निटिव डिसेबिलिटी, मतलब कि बौद्धिक क्षमता पर भी इस बीमारी का असर पड़ सकता है। तो एक मायने में ये बीमारी कई अंगों पे और कई तरह से मरीज़ को नुकसान पहुंचा सकती है और इन सब की वजह से मरीज़ कई बार काफ़ी ज़्यादा पीड़ा और दुख में भी इस बीमारी के आ जाता है। तो अभी हमने बात की कि इस बीमारी के होने के पीछे का जो कारण था वो ऑटोसोमल डोमिनेंट ऑटोसोमल डोमिनेंट जो इनहेरिटेंस था वो था, और इसके पीछे जो जीन इन्वॉल्व थी वो थी A T P two A two. तो ये बीमारी पीढ़ी दर पीढ़ी परिवार में चलती है, लेकिन कभी-कभी बिना किसी परिवार के मेंबर को इन्वॉल्वमेंट हुए भी मरीज अकेले भी पैदा हो सकता है। नेक्स्ट प्रश्न होता है कि इस बीमारी की वजह से मरीज के जीवन पे कोई असर पड़ता है क्या? तो ऐसा रिसर्च में पाया गया है कि इस बीमारी की वजह से मरीज के जीवन पर किसी प्रकार का कोई असर नहीं देखा गया है। हालांकि कुछ खराब प्रॉब्लम्स पैदा हो सकती है जिसके बारे में हम लोगों ने बात की। नेक्स्ट प्रश्न ये आता है कि इसकी डायग्नोसिस कैसे हो। तो इस बीमारी को डायग्नोज करना डॉक्टर के लिए बहुत मुश्किल काम नहीं होता है। ये बीमारी आसानी से डायग्नोज कर लेता है डॉक्टर। कभी-कभी डिफ़िकल्टी आती है तो उस कंडीशन में डॉक्टर जो है वो स्किन बायोप्सी कर लेता है, मतलब कि छोटा सा टुकड़ा काट करके उसको माइक्रोस्कोप में देख लिया जाता है और इंटरेस्टिंग बात यह है कि इसकी जो माइक्रोस्कोपिक फाइंडिंग है वो बहुत क्लासिकल होती है, बहुत कैरेक्टरिस्टिक होती है। तो इस वजह से पैथोलॉजिस्ट को अधिकांश केसेस में इस बीमारी की जांच कंफर्म करने में मुश्किल नहीं पैदा होती है। मतलब कि आसानी से पैथोलॉजिस्ट जो होता है इस बीमारी को पता लगा लेता है। तो इस मायने में इसकी जो बायोप्सी होती है वो बहुत हेल्पफुल कभी-कभी साबित होती है। नेक्स्ट प्रश्न ये आता है इसके ट्रीटमेंट का। तो इसके ट्रीटमेंट में जो एक्सेसरबेटिंग फैक्टर, मतलब जो इस बीमारी को बढ़ाने वाले फैक्टर थे, तो वो प्राइमरी फैक्टर हो जाते हैं इसके बचाने के लिए। मतलब कि अब आपको ठंडे जगह पे रहना होता है, कूल इन्वायरमेंट में रहना होता है, ढीले ढाले कपड़े पहनने होते हैं जिससे कि पसीना ना इकट्ठा हो, नमी ना इकट्ठा हो, जिससे कि इन्फेक्शन ना लगे। और यदि किसी प्रकार का इन्फेक्शन होता है तो डॉक्टर उस इन्फेक्शन को एंटीबायोटिक्स या कुछ एंटीबायोटिक सोल्यूशन से क्लीनिंग करके ठीक कर देता है। नेक्स्ट जो चीज़ होती है इसको, इस बीमारी को रिग्रेस करने के लिए, ठीक करने के लिए जो उपस्थित दवाइयाँ हैं, तो अभी के समय में जो भी दवाइयाँ उपलब्ध हैं, कोई एक दवाई इसके क्योर के लिए अभी तक साइंस को नहीं मिल पाई है। मतलब दवाइयों से फ़ायदा मिलता है, लेकिन कोई एक दवाई बिल्कुल सॉलिड पुख्ता तरीके से इस बीमारी को ठीक करने के लिए नहीं मिल पाई है। और दवाई बंद करने पे बीमारी के वापस आने के भी चांसेस होते हैं। तो इसके लिए जो लगाने वाली दवाई है वो दवाई होती है, बहुत सारी दवाइयाँ उपलब्ध हैं, जिनमें से प्रमुख दवाइयाँ हैं रेटिनॉइड ग्रुप्स की दवाई, जिसमें कि एडेपलिन, ट्रेटिनोइन, टैजारोटिन नाम की दवाई इस्तेमाल की जाती है। लेकिन रेटिनॉइड दवाइयों के साथ प्रॉब्लम है कि कभी-कभी इनकी वजह से खुजली भी पैदा हो जाती है। तो उस खुजली को कम करने के लिए आपका डॉक्टर इसके साथ में टॉपिकल स्टेरॉयड नाम की क्रीम भी दे सकता है। इसी तरह से पाइमिक्रोलिमस नाम की क्रीम, फाइव फ्लोरोयूरेसिल नाम, विटामिन डी एनालॉग्स, ये सब भी दवाइयों का पॉजिटिव इम्पैक्ट पाया गया है इस बीमारी के इलाज में। लेकिन जो सबसे मेन दवाई आती है इसके इलाज में वो होती है खाने वाली दवाई, जिसमें ओरल रेटिनॉइड ग्रुप की दवाई सबसे मेन दवाई मानी जाती है। तो उसमें दो दवाइयाँ होती हैं, आइसोट्रेटिनोइन एंड एसिट्रेटिन। तो ये दोनों दवाइयाँ काफ़ी कारगर होती हैं, लेकिन इन दवाइयों को लेते समय डॉक्टर आपका कुछ खून के टेस्ट बीच-बीच में कराता रहता है, जिससे कि इन दवाइयों का साइड इफेक्ट न डेवलप होने पाए। तो उसमें कुछ लीवर का टेस्ट, कुछ कोलेस्ट्रॉल का टेस्ट, इस तरह के टेस्ट आपका डॉक्टर एडवाइस करता रहेगा। और ये दवाइयाँ लंबे समय के लिए उपयोग की जाती हैं। साधारणतः ये दवाइयाँ बहुत ही ज़्यादा सुरक्षित मानी जाती हैं, लेकिन कुछ केसेस में कुछ कुछ साइड इफ़ेक्ट्स देखे गए हैं। तो यूजुअली जो साइड इफ़ेक्ट्स इन दवाइयों से आते हैं तो वो कोई ख़तरनाक या भयानक साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं कि जिसकी वजह से इन दवाइयों को बिल्कुल ही बंद करना पड़े। कई बार जो साइड इफ़ेक्ट होते हैं वो डोज मॉडिफिकेशन, कुछ एक आध दवाई दूसरी दवाइयों को जोड़ देने से भी ख़त्म हो जाते हैं और कुछ साइड इफ़ेक्ट थोड़े समय में अपने आप ख़त्म हो जाते हैं। तो ऐसे समझें कि ये दवाइयाँ साधारणतः बहुत सुरक्षित हैं, कभी-कभी थोड़ा बहुत प्रॉब्लम करती हैं तो उनको भी डॉक्टर आसानी से बहुत ईजी वे में टैकल कर लेता है बिना इन दवाइयों को बंद किए हुए भी। मतलब ये दवाइयाँ चलती रहेंगी, साथ में साइड इफ़ेक्ट को मैनेज कर लिया जाएगा।
जो मोटे निशान होते हैं, जैसे बहुत मोटे मोटे निशान हैं रिकांख में या कहीं जांघ के बीच में, जहाँ पे बार बार बैड स्मेल आ रहा है, बार बार इन्फेक्शन हो जा रहा है, तो उस कंडीशन में तमाम तरह के सर्जिकल ट्रीटमेंट्स का रोल आ जाता है। जैसे सिंपल एक्सीजन कर सकते हैं, C O two laser, erbium YAG laser, तमाम तरह के इस तरह के लेज़र भी इसके ट्रीटमेंट में उपयोग किया जाता है। रेडियो फ्रिक्वेंसी कॉटरी के द्वारा भी ऐसे निशानों को ख़त्म किया जा सकता है। इसी तरह से दूसरे अब्लेटिव मेजर्स भी इसके ट्रीटमेंट में लाया जा सकता है। एक नई दवाई है जो कि रिसर्च फेज में है अभी, वो उम्मीद के तौर पर उभरी है, लेकिन वो कितना हेल्पफुल साबित होगी वो आने वाले समय में ही पता चल पाएगा, जब ज़्यादा से ज़्यादा मरीजों पर उस दवाई का इस्तेमाल किया जाएगा। लेकिन होप के रूप में एक नई दवाई सामने आई है, तो ऐसा उम्मीद है कि आने वाले समय में वो दवाई काफ़ी ज़्यादा कारगर साबित होगी। तो यदि ठीक तरीके से इस बीमारी को मैनेज किया जाए तो काफ़ी हद तक इस बीमारी में कंट्रोलिंग ले आई जा सकती है। लेकिन ओवरऑल चूँकि लंबा समय तक दवाई चलता है तो मरीज़ के लिए एक परेशानी वाला बात तो होता ही होता है। हालांकि बहुत डिस्टर्बिंग बीमारी नहीं है, लेकिन कोई भी बीमारी मरीज़ को तो परेशान करके रख ही देती है। लेकिन अभी इसके लिए दवाइयाँ काफ़ी सारी उपलब्ध हैं, लगाने वाली, खाने वाली, तो उससे काफ़ी हद तक इस बीमारी को कंट्रोल किया जा सकता है। ठीक कहना तो गलत होगा, लेकिन काफ़ी हद तक कंट्रोल और मेंटेन किया जा सकता है और एक नॉर्मल लाइफ कुछ हद तक निश्चित तौर पर इन दवाइयों और ट्रीटमेंट से दिया जा सकता है। Thank you.